सोनाहातू में ठनका गिरने से एक महिला की हुई मौत, तीन घायल, तीन भैंसा का भी मौत। सोनाहातू प्रखंड में शनिवार शाम को एक के बाद एक कई गांव में ठनका गिरा, जिससे एक महिला की मौत हो गई तथा तीन महिला घायल हुई है। इस क्रम में तीन भैंसा का भी मौत हुआ है। लोवाडीह गांव में ठनका गिरने से 36 वर्षीय सरस्वती देवी का मौत हुआ। बाकू गांव में ठनका गिरने से 55 वर्षीय कमला देवी घायल हुई। घायल का इलाज सोनाहातू अस्पताल में किया जा रहा है। घटना की सूचना पर आजसू नेता चितरंजन महतो और रमेश सिंह मुंडा अस्पताल पहुंचकर घायल को बेहतर इलाज की व्यवस्था कराया। इधर बारेंदा पंचायत के मारांगकिरी गांव में ठनका गिरने से दो महिला झुलस गई। दोनों महिला 25 वर्षीय केशवती देवी, 27 वर्षीय राधामनी देवी को ग्रामीणों के सहयोग से इलाज हेतु सिल्ली के एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया। सभी महिलाएं खेत में काम कर रही थी तभी ठनका गिरा था। बारेंदा पंचायत के देवानसरना गांव में ठनका गिरने से अतुल महतो के दो भैंसा का मौत हुआ है। ये घर के बाहर सड़क किनारे पेड़ के नीचे बंधे हुए थे। ओडेदारू गांव के अनुबाबू सेठ का एक भैंसा का भी ठनका गिरने से मौत हुआ है। सूचना मिलते ही बारेंदा पंचायत के मुखिया सुभद्रा देवी व समाजसेवी आजसू नेता अशोक कुमार महतो ने घटना स्थल पहुंचकर जानकारी ली और प्रशासन को सूचना देकर मुआवजा देने की मांग की है।
यहाँ वज्रपात हुआ दो भैंसा मर गया है ये भैंसा है ये अतुल चंद्र महतो।
अच्छा। मुआवजे के लिए क्या मांगा है?
जो मुआवजा इन लोग जो उचित मूल्य भैंसा का है उसे दिया जाए हम यही सरकारी विभाग से हम लोग मांग करेंगे।